दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको ये वीडियो को देखना चाहिए। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वाई टू स्टूडियो ऐप के द्वारा यूट्यूब पे जो वीडियो अपलोड करते हैं उसके लिए thumbnail कैसे लगाते हैं। तो आज इस टॉपिक पे वीडियो लेके आए हैं, आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक भी कर दीजिएगा, अगर चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले वाई टू स्टूडियो ऐप को ओपन करते हैं, उसके बाद हम आपको आगे बताते हैं कौन से ऑप्शन पे क्लिक करके कैसे हम thumbnail लगाएंगे। तो आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। जब तक Y two studio app open हो रहा है तब तक आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब देख सकते हैं जैसा कि ये ओपन हो गया मेरा वाई टू स्टूडियो ऐप। अब देखिए हमको thumbnail जो लगाना है इसके लिए आप देख सकते हैं डैशबोर्ड के बगल में कंटेंट है, इस पर क्लिक कर लेते हैं। हम आपको बताते हैं कि thumbnail कैसे लगा। ऊपर में आप देख सकते हैं फर्स्ट में ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस है, वीडियो कभी पब्लिश नहीं किया गया, इसको इस पर क्लिक करेंगे। देखिए वीडियो पर क्लिक करेंगे। हम आपको बताते हैं बहुत आसान तरीका है वाई टू स्टूडियो ऐप के द्वारा thumbnail लगाने का। अक्सर होता क्या है कि लोग जाते हैं गूगल क्रोम के द्वारा लगाने तो वो लंबा प्रोसेस हो जाता है। अब देखिए thumbnail लगाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पेंसिल का साइन दिखा रहा है, मतलब पेंसिल का जो पिक्चर दिखा रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको हम बताते हैं, देखिए यहाँ पे फिर से देखिए पेंसिल का पिक्चर दिखा रहा है, ठीक है, तीर के निशान के नीचे, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ custom Thumbnail है और तीन पिक्चर जो दिख रहा है जो वीडियो का ही लिया गया है। तो यहाँ देखिए custom Thumbnail है, यहाँ custom Thumbnail पे क्लिक कर लेते हैं। उसका यहाँ मेरा गैलरी ओपन हो गया, इसमें से एक जो हमको thumbnail लगाना है उसको जैसे कि इसी को लगाना है, इसको सेलेक्ट कर दिए। उसका यहाँ देखिए डन का बटन है, इस पर क्लिक कर देते हैं। उसका सेव पे क्लिक कर देते हैं। देखिए एडिट सेव हो गया। अब देखते हैं ये हो हुआ कि नहीं। देखिए हो गया ना। तो इस तरीका से आपको पता लग गया होगा कि कैसे वाई टू स्टूडियो ऐप के द्वारा thumbnail लगा सकते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में।